असलानेकुम वेलकम बेक टो में चैनल के आप सब भूमिन करते हैं आप सब खेरे जोगे मैं पर नहीं कुल ठीक हो तो अभी मैं अपने ओफिस में हूं यही मेरा बेक रूम है यही पर हूं है क्यों कि मैं जा रही हूं और पी डॉक्टर के पास जाए एक लिए में दात में ब जालो तो यह दवाई मेरे यही से बैएक की थी मतलब vibes जही ली थी तो पाड़न में घाना था गारी था और मैं अब यह लिकार्शां से बाएक्टरी के बाद यह दिकर्टर के पर जयाना था श्यी ले मेरे हसबन मुझे कुझे डायरेक लिनिक पे में मिलना गारे थे तो मै तो मैं पोच गई थी प्लीनिक पर मेरा हस्बेन भी आ गए थे और आपको बताती हूं अच्छा था प्राइवेट अच्छा था यह पर तो गवर्मेंट भी अच्छा रहता है तो बस डॉक्टर ने मुझे बुला लिया था अंदर यह देखा हमारी खाला एडमेट हो गई है ओं इनका दाथ निकलने वाला है तो बस इतना विडियो यह देखो यह देखो यह देखो यह यह दोक्टर का डैस है और यह अपर खाला लेटी है यहां पर सब इक्पमेंट होते हे और यह होता है da dentist का क्या operation table !!! कि ऑपरेशनल बैड और कुछ बोलना है खाला और उदर बायोजाड वेश का डब्बा है उसके बाजी में नॉर्मल वेश का डब्बा है और इधर कैसा चड़के बैठते बताऊ और यह एलेक्टर इलेक्ट्रोनिक कंट्रोल है पूरा आगी पीछे एलेक्ट्रोनिक से होता है और बोला और नीचे वह है जिससे बटन से कंट्रोल होता है सीट्स आगे पीछे उपर नीचे और पानी पानी को कुल्ली करने के लिए वह गरारा करने के लिए उदर है कितना सोफेस्टिकेड़ है ओमाइगाड तो मेरा दाथ जो है लिकल गया था बस एक मिनिट लगा था एक मिनिट से भी कम में मेरा दाथ लिकल चुका था और फिर मुझे तो पेंट कुछ नहीं हो रहा था क्योंकि सून था तो बस मैं बैठी थी मेरे हस्बेंड पेमेंट कर जा लिए और मेरे दाथ जुका है और पतानी पेंट करेगा और मेट्रो स्टेशन था एजुकेशन सटी तो वहां पे ये सब शॉप ये मेट्रो स्टेशन परीमस लगता पूछ अच्छा है जब जगा शॉप भी मिल जाती है आप लोग को और छोटा सा के पेटेरिया भी मि आपको लिखना कर रहे हैं तो आपको घर पे जाके पता नहीं में बात कर पाउग यानि मैं तो इसलिए में वीडियो यही पर कर दूंगी और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा और आपको और नॉलेच चाहिए कौन सा क्लीनिक है कि क्यों यूजे पॉर्ड मुश्किल से मिला था और ये एक्स्पेंसिव भी नहीं है तना 150 में मेरे दात का जो एक्स्ट्रक्शन हो गया था और आप हम घर जा र क्यों में तनके ले लावी